अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel. So guys देखिए, आज मैं आपके लिए फिर से एक डिज़ाइन लेके आई हूँ जिसको बनाने के लिए मैं ग्रीन कलर का यूज़ कर रही हूँ। ये पूरे तीन स्ट्रेंथ हैं, छः स्ट्रेंथ में से मैं तीन स्ट्रेंथ यूज़ कर रही हूँ और तीन स्ट्रेंथ मैंने अलग कर लिए हैं। इस तरीके से हम बैक स्टिचिंग करके फर्स्ट ऑफ ऑल लाइन बनाएंगे। सो गाइस, इस डिज़ाइन को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी टेबल क्लॉथ या फिर आप इसे dastarkhawan या फिर आप पिलो कवर, cushion cover या फिर टेबल क्लॉथ पे भी बना सकते हैं। सो गाइस, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, all over design है, आप इसे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा, पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। सो गाइस देखिए, इसी तरीके से हम बैक स्टिचिंग करके पूरा लाइन बनाएंगे। बैक स्टिचिंग के मैंने आपको पहले भी बहुत सारे डिज़ाइन बना के दिखाए हैं गाइस, सो आप मेरे चैनल पे विज़िट करके और भी वीडियो को देखिएगा। देखिए इसी तरीके से अब मैं आपको लीफ बना के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हम लीफ को बनाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल बीच में लाइन बनाएंगे और उसके बाद अब दोनों तरफ से हम लीफ को बनाएंगे। ये जो डिज़ाइन है गाइस, बिगिनर डिज़ाइन है, कोई भी बिगिनर भी बहुत ही आसानी से इन डिज़ाइंस को बना सकते हैं। सो आप भी ज़रूर इस डिज़ाइन को ट्राई कीजिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से डिज़ाइन बनता जाएगा, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा इसको बनाने में। इस तरीके से हम लीफ को बनाएंगे। ये डिज़ाइन गाइस देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा है because इसमें कलर कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत ही खूबसूरत यूज़ किया गया है। सो आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कलर कॉम्बिनेशन कैसा लगा फ्लावर और लीफ का। सो देखिए इस तरीके से हम पूरा लीफ बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से मेरा पूरा लीफ बनकर तैयार है। इसी तरीके से हम पूरा डिज़ाइन बना लेंगे। अब मैं आपको फ्लावर बना के बताती हूँ। सो देखिए फ्लावर को हम साटन स्टिचिंग में बनाएंगे तो हम बीच से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद दोनों तरफ हम फिल करेंगे। सो देखिए इस तरीके से हम फिल करते जाएंगे। एक एक जो हमारी पंखुड़ी है अलग-अलग हम उसको फिल करेंगे ताकि वो देखने में ज़्यादा खूबसूरत लगे। देखिए इस तरीके से हम दोनों तरफ से इसे फिल करते जाएंगे। आप चाहें तो पहले एक तरफ फिल कर सकते हैं, उसके बाद दूसरी तरफ भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम।
बट आप ऐसे भी कर सकते हैं, इट्स डिपेंड टू you कि आप किस तरीके से करना चाहते हैं। सो गाइस, आप मेरे चैनल पे विज़िट करके बहुत अच्छे अच्छे हैंड एम्ब्रॉयडरी, क्रॉचेट का वीडियो, बिस्तर का डिज़ाइन, चादर का डिज़ाइन और साथ ही साथ क्रॉस स्टिच के भी बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन देख सकते हैं। सो मेरे चैनल पे ज़रूर विज़िट कीजिएगा एंड मेरे वीडियो को वॉच कीजिएगा। एंड गाइस, इस तरीके की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सो देखिए, इसी तरीके से बैक टू बैक एक एक पंखुड़ी को हम फिल करते जाएंगे। ये स्काई ब्लू कलर का धागा है गाइस, और मैंने इसमें ब्लू कलर का भी यूज़ किया है। ये लत्ती का ही धागा है, थोड़ी सी इसमें चमक है, एंकर नहीं है, ये लत्ती ही है। लत्ती के कई धा कई ब्रांड ऐसे हैं जो कि थोड़ी चमक वाले भी बनाते हैं, तो ये उस टाइप का है, थोड़ा सा चमक है इसमें, बट ये है लत्ती का ही धागा। ये भी तीन स्ट्रेंथ है। आप साटन स्टिचिंग थोड़े कम स्ट्रेंथ से करते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगता है। सो इसी तरीके से मैं पूरा कंप्लीट करती जाऊंगी। अभी देखिए गाइस, हम इसको पूरा इसी तरीके से बना लेंगे सभी को। देखिए गाइस, मेरा बनकर तैयार है, कितना ही खूबसूरत लग रहा है। सो गाइस, आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। सो गाइस, इस तरीके के और वीडियो मेरे चैनल पे देखते रहिएगा। और देखिए गाइस, मैंने इसमें छोटे छोटे से बीड्स भी लगा दिए हैं ब्लैक कलर के। सो देखिए कितना ही खूबसूरत लग रहा है।